ये वो प्रोग्राम है जो हमने लास्ट टाइम किया था। थ्री जो नंबर थे यूज़र इनपुट कर रहा है और उसमें हम ग्रेटेस्ट फाइंड कर रहे हैं। फिर मैंने बोला था कि हम Ternary Operator के थ्रू इसे कितने स्मॉल बहुत सा मतलब जो लाइंस ऑफ कोड है उसको रिड्यूस कर सकते हैं। तो अभी क्या है कि जैसे ये हमारा इतना था, मतलब लॉन्ग प्रोग्राम था थ्री नंबर में हम ग्रेटेस्ट फाइंड करने के लिए, अब हम इसको Ternary के थ्रू करते हैं और फिर देखते हैं कि ये प्रोग्राम कितना हम रिड्यूस कर सकते हैं इस प्रोग्राम को। अभी क्या है, बस एक कंडीशन देखने वाली, ध्यान देने वाली बात ये है, ये समझ में आनी चाहिए क्योंकि प्रोग्राम का जो राइट करेंगे हमको वो तो अलग बात है, फर्स्ट हमारा लॉजिक क्लियर होना चाहिए। अगर लॉजिक क्लियर है तो प्रोग्राम मतलब राइटिंग में कोई इश्यू ही नहीं होगा। अब यहाँ पे क्या है कि ए बी सी तीन हमने नंबर लिया और यहाँ पे क्या हो सकता है, देखो आप यहाँ पे हम चेक करेंगे A is greater than B, या तो ये कंडीशन ट्रू हो सकती है या फॉल्स हो सकती है। अगर ये कंडीशन ट्रू हो गई, कंडीशन ट्रू हो गई तो यानी कि ए ग्रेटर हो गया बी से, तो फिर हम ए को सी से अब कंपेयर कर रहे हैं। अब अगर ये भी इसमें जो है, अगर ये ट्रू हो गई कंडीशन यानी कि A is greater than C, तो यानी कि ए कैप सबसे ग्रेटर हो, ग्रेटेस्ट हो गया, लेकिन A is all greater than B, लेकिन ले यहाँ पे ये कंडीशन फेल हो गई, तो इससे क्या पता चलता है कि लेसर देन सी, तो अगर ये कंडीशन फेल हो जाएगी तो ग्रेटेस्ट कौन हो जाएगा, सी हो जाएगा। ओके, अब यहाँ पे A is greater than B हमने किया और यही फॉल्स हो गई, तो इससे क्या पता चलेगा कि बी is greater. तो अब हम क्या कर रहे हैं कि B is greater than C, okay, तो अब क्या है कि B is greater than C, B is already यहाँ पे ग्रेटर है ए से, अब फिर बी को सी से, अगर ये कंडीशन ट्रू हो गई तो बी ग्रेटर हो गया, लेकिन बी ए से तो ग्रेटर है लेकिन फॉल्स हो गई यानी कि सी से छोटा है तो सी कैपिटल। बस अगर ये समझ में आ गया, बस एक लाइन में हमारा प्रोग्राम खत्म। यहाँ पे क्या है कि hash include main integer A B C ले लिया, तीन नंबर इनपुट कराया, वो सब अलग बात है, हमारा जो मेन कॉन्सेप्ट है यहाँ पे आएगा। ठीक है, ये तो ऑलरेडी लिखा हुआ है बट फिर भी एक बार दोबारा से मैं इसको लिखता हूँ ताकि क्लियर हो। यहाँ पे क्या है कि मैंने प्रिंट एफ, इसको थोड़ी देर के लिए कट करते हैं, प्रिंट एफ यहाँ पे मैंने लिख दिया percent D is greatest. Okay, यहाँ पे हम फर्स्ट देखना है कि हम क्या कंपेयर कर रहे हैं, A is greater than B, parenthesis का ख्याल रखना है खास करके। यहाँ पे A is greater than B, okay, अगर ये कंडीशन ट्रू होती है, मतलब पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, क्वेश्चन मार्क देंगे। अगर ट्रू हो गया तो हमें दोबारा से ये कंडीशन चेक करनी है। तो दोबारा से मैंने क्या किया, ए इज यहाँ पे क्या है, ग्रेटर देन सी, तो ग्रेटर देन सी यहाँ पे हमें चेक करने हैं।
तो अब यहाँ पे चेक करने के बाद देखते हैं, अगर ये ट्रू मिला तो ए हो जाएगा और अगर फॉल्स मिला तो हमारा सी हो जाएगा। तो ये क्या हो गया, ये एक स्मॉलर हो गया। अगर हम इसको कंबाइन करना चाहें तो इसको हम क्या कर देते हैं, एक ब्रैकेट में हमने इसको क्लोज कर दिया। तो यानी कि यहाँ का काम ख़त्म, यानी कि इस कंडीशन पे यानी कि ये वाला काम चेक किया और ये हमारा एक ब्रैकेट आ गया। लेकिन अगर यही कंडीशन फेल हो गई तो हमारा ये इसके बाद वाला लाइन एग्जीक्यूट होगा। ये तो तब एग्जीक्यूट होनी है जब ट्रू होगा। अब ये फॉल्स हो गई, तो अगर फॉल्स हो गया तो फिर से हम ये कंडीशन चेक करेंगे और ये कंडीशन क्या है, B is greater than C। B क्या हो गया, ग्रेटर देन सी। अब ये कंडीशन अगर ट्रू हो गई तो बी हो जाएगा, यानी कि बी, और अगर फॉल्स हो गई तो हमारा ये सी हो जाएगा। और फिर अब क्या है कि इसको हम कंबाइन कर सकते हैं, तो यहाँ पे मैंने इसको कंबाइन कर दिया और यहाँ पे ये प्रिंटफ का एक ये ब्रैकेट था, ब्रैकेट बोल रहा हूँ पैरेंथेसिस, तो एक यहाँ पे लास्ट में हमारा ये क्लोज हो जाएगा। बस डन। हमने जो है 20 से 25 लाइन का जो कोड था, जो कोड था, हमने उसको एक लाइन में यहाँ पे कर दिया। बाकी ये भी काउंट होता है, लेकिन अगर मैं लॉजिक की बात कर रहा हूँ उतने में हमने एक लाइन में ये काम कंप्लीट।